बच्चों, आज हम लोग पढ़ने वाले हैं class 8 की बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर को, और ये चैप्टर है बच्चों sound. Sound एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है जिससे कि बहुत सारे क्वेश्चंस, बहुत सारे डेफिनेशंस तुम्हें पूछे जाएंगे। और मैं ये वादा करता हूं, प्रॉमिस करता हूं कि इस चैप्टर को पढ़ने के बाद तुम उन सारे क्वेश्चंस को इजीली बना सकोगे। तो यहाँ हम लोग देखते हैं क्या-क्या बातें बताई गई हैं। सबसे पहला बात है what is sound. Sound क्या है बच्चों? फॉर्म ऑफ एनर्जी है जो हियरिंग का सेंसेशन देता है। Sound क्या है? It is a form of energy. जैसे लाइट क्या है? लाइट भी फॉर्म ऑफ एनर्जी है। हीट क्या है? हीट भी एक फॉर्म ऑफ एनर्जी है, मतलब ऊर्जा का एक रूप है। और ये क्या करता है? हियरिंग का सेंसेशन देता है। मतलब sound के द्वारा हम लोग कोई चीज को सुनते हैं और फिर उस चीज को समझते हैं। जैसे मैं यहां पर बोलूं यह क्या है, तो यह क्या है जो मैंने बोला उसे तुमने कानों के द्वारा सुना और फिर तुम उसको दिमाग में प्रोसेस करोगे, तो यह जो हियरिंग का सेंसेशन हुआ वह sound के द्वारा हुआ। यदि मैं यहाँ पर कुछ नहीं बोलूं, sound को प्रोड्यूस नहीं करूं, तो तुम शायद इसे नहीं समझ पाओगे। तो sound क्या है? सबसे पहले यदि क्वेश्चन पूछे तो तुम बोलोगे sound is a form of energy, it causes a sensation of hearing in our ear. तो सेंसेशन यहां पर सेंस से ही सेंसेशन हो गया। तो यहां पर हम हियरिंग का जो सेंसेशन है वह किसके द्वारा अनुभव करते हैं? Sound के द्वारा। समझ में आ गया? चलो नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। Sound helps us communicate with each other. तो sound के द्वारा ही हम लोग एक दूसरे से क्या करते हैं? कम्युनिकेट करते हैं। देखा बच्चों, यदि मैंने यहाँ पर sound प्रोड्यूस नहीं किया तो तुम, अ, मैं और तुम कुछ कम्युनिकेट भी नहीं कर पा रहे हैं। कम्युनिकेट का मतलब क्या होता है? बातचीत करना। तो यहां पर अब बोलोगे कि ये एनर्जी कहां से आ रहा है, मुझ में एनर्जी कहां से आ रहा है? तो बच्चों, मैंने जो भोजन किया है उस एनर्जी का यूज करके मैं गले में क्या कर रहा हूं? वाइब्रेशन पैदा कर रहा हूं। तो वह जो एनर्जी है वह वाइब्रेशन में, वाइब्रेशन में क्या हुआ? कन्वर्ट हुआ। और वाइब्रेशन के द्वारा फिर मैं क्या कर रहा हूं, यहां का जो वायु का कण है, या बोलेंगे कि जो एयर का पार्टिकल है, उसको मैं वाइब्रेट कर रहा हूं। इस तरीके से जो भोजन का एनर्जी था उससे मैंने कंपन किया, उस एनर्जी को मैंने यहाँ ट्रांसफर किया और वह जो एनर्जी है वह एनर्जी अब आगे की ओर बढ़ रही है। बहुत अच्छा एग्जाम्पल मैं बताऊं, यदि यहाँ पर मैं कुछ बोल रहा हूं तो जो पास वाला आदमी है वहां तक यह एनर्जी ज्यादा ट्रैवल करेगा, और जो कई एक किलोमीटर मान लो दूर आदमी है उसको कम सुनाई पड़ेगा, क्योंकि ये जो एनर्जी है बच्चों, यह एनर्जी पास में रहेगा तो क्या होगा, ज्यादा अनुभव होगा, दूर होगा तो क्या होगा, कम अनुभव होगा। ठीक है, तो sound के द्वारा ही हम लोग कम्युनिकेट कर रहे हैं। अब तो तुम्हें समझ में आ गया कि sound क्या है, फॉर्म ऑफ एनर्जी है। तो यदि sound प्रोड्यूस होगा कहीं से तो उसको हम लोग सुन पा रहे हैं। ठीक है, तो आगे जो हम लोग क्वेश्चन पढ़ेंगे बच्चों वह है प्रोडक्शन ऑफ sound. जैसे थोड़ा सा तो मैंने बता दिया sound कैसे प्रोड्यूस होता है, लेकिन यहाँ तुम्हें एग्जाम के लिए बहुत अच्छे से समझना है कि sound आखिर कैसे प्रोड्यूस होता है, sound का प्रोडक्शन कैसे होता है। तो बस एक लाइन में इसका आंसर तुमको कर लेना है, और वह है sound is produced due to vibration of object. यदि कोई ऑब्जेक्ट वाइब्रेट करता है, उसमें वाइब्रेशन होता है तो sound प्रोड्यूस होता है। बहुत सिंपल सा बात है कि जब भी कोई ऑब्जेक्ट क्या करता है, वाइब्रेट करेगा, तो क्या प्रोड्यूस होगा, sound. तो तुमसे यदि डायरेक्ट क्वेश्चन पूछेगा कि sound कैसे प्रोड्यूस होता है, सबसे पहला प्रोडक्शन ऑफ sound है, sound कैसे प्रोड्यूस होता है वाइब्रेटिंग ऑब्जेक्ट के कारण, चाहे कुछ भी हो उसमें यदि वाइब्रेशन होगा तो sound वहां क्या होगा, प्रोड्यूस होगा। ठीक है, तो यहां पर तुम देख सकते हो, यदि मैं इसको वाइब्रेट करूं, देखना देखना यहां पर वाइब्रेशन होगा, तो इसमें वाइब्रेशन हो रहा है, और इसमें यदि वाइब्रेशन हो रहा है तो क्या प्रोड्यूस हो रहा है, sound प्रोड्यूस हो रहा है। तो जिस प्रकार का वाइब्रेशन होगा उस प्रकार का sound भी प्रोड्यूस होगा। अब यहां थोड़ा देखो, यहां का जो वाइब्रेशन है और यहां का वाइब्रेशन है और यहां का वाइब्रेशन है, ये अलग-अलग है, और इस प्रकार से sound प्रोड्यूस होता है। तो बस एक लाइन का इसका आंसर है कि जब भी कोई ऑब्जेक्ट क्या करेगा, वाइब्रेट करेगा, तो क्या प्रोड्यूस होगा, sound प्रोड्यूस होगा। एकदम क्लियर। इस क्वेश्चन का आंसर कर सकते हो? यस, एकदम कर सकते हो, बहुत आसानी से कर सकते हो। चलो नेक्स्ट देखते हैं, द मोशन ऑफ मटेरियल्स और ऑब्जेक्ट्स कॉजेज वाइब्रेशन। अब यहां पर देखो कि वाइब्रेशन कैसे प्रोड्यूस होता है, तो वहां पर देखोगे कणों के द्वारा वहां जो पार्टिकल्स हैं वे क्या करते हैं, उनमें मोशन हो रहा है। ये समझो उनमें क्या हो रहा है, मोशन हो रहा है, और मोशन के कारण उनमें क्या होगा, वाइब्रेशन होगा। ठीक है, अब चलो नेक्स्ट देखते हैं, vibration is a kind of rapid to and fro motion. Vibration क्या हो गया, टू एंड फ्रो मोशन है। तो वाइब्रेशन इस तरीके से जो हो रहा है, मतलब किसी चीज को यहाँ पर तुम अब क्या कर सकते हो, वाइब्रेट करके देख सकते हो। तो वाइब्रेट करके देखोगे तो उसमें क्या हो रहा है, टू एंड फ्रो मोशन होगा, आगे पीछे क्या होगा, मोशन होगा। तो जब आगे पीछे टू एंड फ्रो मोशन होता है तो वहां वाइब्रेशन प्रोड्यूस होगा और वहां पर फिर sound प्रोड्यूस होगा। तो ये है प्रोडक्शन ऑफ sound.
एग्जाम्पल्स तुम देख सकते हो, यहाँ बहुत सारे एग्जाम्पल्स दिए गए हैं। जैसे देखो यहाँ रबर बैंड को इस तरीके से क्या किया गया है, इसको अरेंज किया गया है। तो तुम यहाँ पर रबर बैंड को हाथ में भी ले सकते हो और इस तरीके से करोगे तो टंग टंग का sound आएगा। तो वहां पर तुम वाइब्रेशन को देख सकते हो। देखो किस तरीके से रबर बैंड आगे पीछे हो रहा है, तो वहां पर sound को प्रोड्यूस होते हुए तुम देख सकते हो और वहां पर वाइब्रेशन को तुम देख सकते हो, वहां पर मोशन को तुम देख सकते हो। ठीक इसी तरीके से देख सकते हो बहुत सारा और भी है। यहाँ पर देखो जैसे ये एक तारा है, इसमें कैसे यहाँ sound प्रोड्यूस हो रहा है, ये जो यहाँ पर वाइब्रेशन को कराकर। ठीक यहाँ पर देख सकते हो तुम जो ये डिफरेंट इंस्ट्रूमेंट्स हैं, म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट हैं, इसमें भी वाइब्रेशन होता है। तबला कभी देखा है तुमने, उस पर थाप मारोगे तो ये क्या होगा, ये ढम ढम करेगा और डिफरेंट आवाज को निकालेगा। तो यहाँ भी इसका जो ऊपर का लेयर है उस पर क्या हो रहा है, वाइब्रेशन हो रहा है। ठीक इसी तरीके से तुम देख सकते हो सितार है, फ्लूट है। अब यहाँ देखोगे तुम घर में भी इसको कर सकते हो कि sound प्रोड्यूस करने के लिए थाली को बजाया जा सकता है, थाली को चम्मच से बजाया जा सकता है, इस तरीके से बजाया जा सकता है। वह भी यहाँ क्या प्रोड्यूस करेगा, वाइब्रेशन प्रोड्यूस करेगा। बार बार मैं ये वर्ड यूज कर रहा हूं तो तुम्हें अब तो याद हो गया होगा कि जब वाइब्रेशन प्रोड्यूस होता है तो वह क्या प्रोड्यूस करता है, sound को प्रोड्यूस करता है। Sound प्रोडक्शन बाय ह्यूमंस। तो अब बात आ गया कि मैं भी तो sound प्रोड्यूस कर रहा हूं, तो मैं कैसे sound प्रोड्यूस कर रहा हूं। तो बच्चों यहाँ पर यह क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट हो रहा है कि मैं कैसे sound प्रोड्यूस कर रहा हूँ या ह्यूमंस कैसे sound प्रोड्यूस कर रहे हैं। तो इसके लिए यहाँ पर देख सकते हो, in human sound is produced because of vibration of his voice box और लैरिंग्स। तो यहाँ यह लाइन याद कर लो। क्वेश्चन क्या है, ह्यूमन में sound कैसे प्रोड्यूस होता है, तो वॉइस बॉक्स के द्वारा या लैरिंग्स के द्वारा। वॉइस बॉक्स को ही क्या बोलते हैं, लैरिंग्स बोलते हैं, याद कर लो। वॉइस बॉक्स या लैरिंग्स के द्वारा क्या प्रोड्यूस होता है, sound प्रोड्यूस होता है। तो कैसे, उसमें वाइब्रेशन होकर। याद हो गया, बहुत आसान है, एक एक पॉइंट को याद करो तुम, पूरा चैप्टर को ऐसे पूरा मत पढ़ा करो, question answer वाइज पढ़ो, क्या क्या क्वेश्चन वहां पर आया और क्या क्या आंसर्स वहां पर होंगे। तब तुम्हारा चैप्टर जब समाप्त होगा तो तुम्हें लगेगा कि यस I know something, मुझे कुछ उस चैप्टर से आता है, मैं कुछ आंसर्स को वहां पर कर सकता हूं। ऐसे सिर्फ क्वेश्चन, ऐसे सिर्फ चैप्टर को पढ़ने के बाद हो सकता है कि बहुत सारा चीज तुम्हारे दिमाग से निकल जाए, लेकिन question answer वाइज बच्चों बहुत इफेक्टिव होता है पढ़ाई। तो यहाँ देख सकते हो वॉइस बॉक्स या लैरिंग्स, याद हो गया, वॉइस बॉक्स या लैरिंग्स से हम लोग क्या प्रोड्यूस करते हैं, sound प्रोड्यूस करते हैं। It is situated at the upper end of wind pipe. There are two Stretches, stretched membrane called vocal cords. तो यहाँ पर देख सकते हो इसमें दो स्ट्रेच्ड क्या होते हैं, मेम्ब्रेन होते हैं, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, वोकल कॉर्ड्स बोलते हैं। यहाँ देख सकते हो तुम वोकल कॉर्ड्स को दिखाया गया है। तो यहाँ पर विंड पाइप के पास ही रहेगा और इसमें दो स्ट्रेचेस रहेंगे जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, वोकल कॉर्ड्स बोलते हैं। अटैच्ड इन लैरिंग्स, जो लैरिंग्स से अटैच होते हैं with a narrow slit between them, जिनके बीच में क्या होता है, एक पतला सा स्लिट होता है। क्या हुआ, जो वॉइस बॉक्स है उसमें दो वोकल कॉर्ड रहेंगे और वोकल कॉर्ड के बीच में क्या रहेगा, एक स्लिट रहेगा। और ये जो है वह क्या रहता है, कनेक्टेड होता है बच्चों। किस चीज से कनेक्टेड रहता है, यह मसल से कनेक्टेड रहता है। Muscles attached to the vocal cords. Vocal cord किससे कनेक्ट रहेगा, मसल से कनेक्ट रहेगा। और क्या बोलता है, it can make cords tight और लूज। तो यही मसल जो है वह वोकल कॉर्ड को या तो टाइट करेगा, लूज करेगा, और हम डिफरेंट प्रकार के साउंड्स को निकाल सकते हैं। समझ में आ रहा है? तो बहुत आसान था ना। तो देख लो यही है तुम्हारा चित्र, यहाँ पर यही है तुम्हारा बोलो लैरिंग्स या बोलो क्या नाम है इसका, यस वॉइस बॉक्स। इसमें क्या है, वोकल कॉर्ड है, दो वोकल कॉर्ड है जो कि किससे जुड़ा रहता है बच्चों, मसल से जुड़ा रहता है, जो कि लूज और टाइट होता है, लूज और टाइट होता है। उसके लूज और टाइट होने से, किसके लूज और टाइट होने से, मसल्स के लूज और टाइट होने से डिफरेंट sound हम लोग प्रोड्यूस कर पाते हैं। जैसे मैं अभी यहां से sound प्रोड्यूस कर रहा हूं, तुम भी अपने गले से sound प्रोड्यूस कर रहे हो। समझ में आ गया? अब हम लोगों को समझना है प्रोपागेशन ऑफ sound. तो sound प्रोपागेशन का क्या मतलब हुआ? प्रोपागेशन का मतलब क्या हुआ, एक जगह से दूसरे जगह जब sound का ट्रांसफर होता है उसे ही हम लोग क्या बोलते हैं, प्रोपागेशन ऑफ sound. तो तुम देख सकते हो the travelling of sound is called propagation of sound. Simply यदि ये क्वेश्चन आ जाए what is propagation of sound, यदि ये क्वेश्चन पूछे what is propagation of sound, तो सिंपली तुम्हें क्या बोलना है, बोलो क्या बोलना है, बहुत सिंपल सा ट्रैवलिंग, ट्रैवलिंग वर्ड याद रखना है। क्या वर्ड याद रखना है, travelling. The travelling of sound, travelling of sound is called propagation of sound. Sound जब एक जगह से दूसरे जगह ट्रैवल कर रहा है उसे ही क्या बोलते हैं, प्रोपागेशन ऑफ sound कहते हैं। अब यहां पर तुमको सारा चीज बहुत अच्छे से सीखना होगा, बहुत ध्यान से अब एकदम फोकस करो कि sound आखिर एक जगह से दूसरे जगह ट्रैवल कैसे करता है। तो सबसे पहला चीज सीखो, sound को ट्रैवल करने के लिए मीडियम की आवश्यकता होती है। कोई ना कोई यहाँ मीडियम चाहिए। जैसे हवा क्या है बच्चों, एक मीडियम है।
सॉलिड, लिक्विड या गैस तीनों मीडियम में sound ट्रैवल कर सकता है, लेकिन sound वैक्यूम में ट्रैवल नहीं करता है। एक चीज सीख लिया तुमने, चलो दूसरा चीज सिखाता हूं। sound जो ट्रैवल करता है वह वेव के रूप में ट्रैवल करता है। किस रूप में ट्रैवल करता है बच्चों? sound वेव के रूप में ट्रैवल करता है। तुम बोलोगे ये वेव क्या है? तो यहां पर हम लोग को दो प्रकार का वेव पढ़ना होता है बच्चों। एक होता है लॉन्गिट्यूडनल वेव और दूसरा होता है ट्रांसवर्स वेव। तो यहाँ जो sound है बच्चों, इसको हम लोग बोलते हैं लॉन्गिट्यूडनल वेव। क्या बोलते हैं? लॉन्गिट्यूडनल वेव। और लॉन्गिट्यूडनल वेव क्या करता है, क्या होता है बच्चों? इसमें जो पार्टिकल्स होते हैं वे आगे पीछे आगे पीछे इस तरीके से क्या करते हैं, मूव करते हैं। जैसे मान लो ये पार्टिकल है तो ये क्या करेगा, आगे पीछे आगे पीछे आगे पीछे, ये यदि मूव करेगा इस तरीके से, तो इस तरीके का जो मोशन होगा ऑसिलेशन मोशन होगा, और उस तरीके का जो वेव होगा उसे हम लोग क्या बोलेंगे, लॉन्गिट्यूडनल वेव बोलेंगे। क्या बोलेंगे बच्चों? लॉन्गिट्यूडनल वेव। तो sound क्या है? sound एक लॉन्गिट्यूडनल वेव है। अब sound कैसे ट्रैवल करता है यह देखो। तो मैं जब बोल रहा हूं, देखो ध्यान से यहां पर, जब मैं यहां पर बोल रहा हूं यहां पर, तो यहां पर जो sound है वह क्या करेगा, यहां के पार्टिकल को क्या करता है, पार्टिकल को ये यहां पर वाइब्रेट करता है। फिर यह जो पार्टिकल है वह आगे के पार्टिकल को वाइब्रेट करता है और वाइब्रेशन कराकर वह एनर्जी को आगे ले जाता है। मतलब यहां से यदि तुम सामने खड़े हो तो मेरे पास से तुम्हारे पास एनर्जी जा रहा है। एक एक पॉइंट को ध्यान से सीखो, एक एक पॉइंट मैं बता रहा हूं, एक साथ सब चीज नहीं बताऊंगा। मैं, मैं यहां खड़ा हूं, sound को प्रोड्यूस कर रहा हूं, तुम वहां खड़े हो, तो तुम्हारे तक क्या जा रहा है? आंसर है एनर्जी जा रहा है। क्या जा रहा है? एनर्जी जा रहा है। इतना सीख लिया। दूसरा, तो क्या यहां जो पार्टिकल है, यहां पार्टिकल मतलब समझ रहे हो, ये जो कण है, वायु का जो कण है यहां पर, वह वायु का कण उड़ के वहां तुम्हारे तक चला गया नहीं। यहां जो पार्टिकल है वो यहीं है, पार्टिकल यहीं पर वाइब्रेशन कर रहा है, आगे पीछे आगे पीछे क्या कर रहा है, वाइब्रेशन कर रहा है, और पार्टिकल वाइब्रेट करके एनर्जी का ट्रांसफर कर रहा है आगे की ओर। तो इस प्रकार से जो मूवमेंट हो रहा है उसे हम लोग बोल रहे हैं यहाँ वेव की तरह sound चल रहा है। किस तरीके चल रहा है? sound वेव की तरह चल रहा है। क्या गया तुम्हारे पास? बोलो एनर्जी गया। क्या पार्टिकल्स यहां से उड़ के तुम्हारे पास गए? नहीं। क्या पार्टिकल अपना स्थान बदल रहा है? नहीं। तो पार्टिकल क्या कर रहा है, जिस स्थान पे है उसी स्थान पर वाइब्रेट कर रहा है, आगे पीछे आगे पीछे क्या कर रहा है, वाइब्रेट कर रहा है। और इस प्रकार का जो ट्रैवलिंग ऑफ sound है उसे बोलते हैं sound वेव। क्या बोलते हैं? Sound wave.
और ये कैसा sound वेव है? यह है बताओ लॉन्गिट्यूडनल sound वेव होता है। sound वेव कैसा होता है? लॉन्गिट्यूडनल वेव होता है। इतना समझ गए? छोटा छोटा बात समझ गए? तो यहां देखो, यहां देख सकते हो किस तरीके से यहां sound प्रोड्यूस हुआ बच्चों। तो यहां जो sound प्रोड्यूस हुआ, यहां का जो पार्टिकल है इसको क्या कर रहा है? वाइब्रेट कर रहा है। क्या कर रहा है? वाइब्रेट कर रहा है। अब यहाँ का पार्टिकल आगे के पार्टिकल को वाइब्रेट कर रहा है, वह इसको वाइब्रेट कर रहा है, इसको वाइब्रेट कर रहा है, करते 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 दूर खड़े व्यक्ति तक यहां से sound निकला और यहां से sound क्या हो गया? पहुंच गया। तो तुम यह मत समझना कि यहां sound प्रोड्यूस हुआ तो sound क्या है, sound जो है सो यहाँ पार्टिकल को पार्टिकल को उड़ा उड़ा के वहां ले जा रहा है, पार्टिकल को उड़ा के नहीं ले जा रहा है, वाइब्रेशन हो रहा है। ये जो पार्टिकल है ये यहाँ वाइब्रेट हुआ, यहाँ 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 यहाँ, ये वाइब्रेशन हो रहा है लगातार, यहाँ से वहां वाइब्रेशन हुआ और वह वाइब्रेशन फिर कानों तक पहुंच गया। समझ में आ रहा है? तो तुम इसको देख भी सकते हो बच्चों, तुम्हारा जो स्पीकर है मोबाइल का उसको टच करना, देखना वो वाइब्रेट कर रहा है। जो तुम्हारे घर जो बड़े बड़े स्पीकर्स हैं उसको छू के देखना, वो वाइब्रेट कर रहे हैं इस तरीके से। समझ में आ गया? चलो, तो यहां जो ये पैटर्न दिख रहा है बच्चों, इस पैटर्न को कंप्रेशन और रेयरफ्रैक्शन कहते हैं, जो कि क्लास नाइन्थ में पढ़ोगे, वो मैं तुम्हें यहां नहीं बताने वाला हूं। लेकिन यहां थोड़ा सा देख लो, यहां पर कम है, देख रहे हो यहां पर क्या है, कम वाइब्रेशन है और यहां ज्यादा है, यानी कि यहां घना क्षेत्र है, मतलब डेंसिटी यहां ज्यादा है, डेंसिटी यहां कम है, डेंसिटी कम है, डेंसिटी ज्यादा है। इस तरीके से sound क्या होता है, आगे की ओर ट्रैवल करता है। तो यहां पर मतलब यहां बहुत ज्यादा वाइब्रेशन हुआ तो ये वाइब्रेशन आगे बढ़ गया तो यहां कम हुआ, फिर आगे बढ़ गया तो कम हुआ। इस तरीके से घना मतलब ज्यादा डेंसिटी कम डेंसिटी, ज्यादा डेंसिटी कम डेंसिटी, इस तरीके से यह sound आगे की ओर बढ़ता है। ऐसा लगातार नहीं चलता है, ज्यादा डेंसिटी कम डेंसिटी, ज्यादा डेंसिटी कम डेंसिटी, इस तरीके से चलता है। समझ गए? अब देखो, यदि इसका हम लोग ग्राफ बनाना चाहें, ग्राफ चाहें कि इसका हम लोग ग्राफ बनाते हैं, तो ग्राफ इसका बनाओगे तो जो ज्यादा डेंसिटी है, मान लो ऐसा एक हम लोग बीच में पोजीशन, मिडिल पोजीशन कर दिए, और जो ज्यादा डेंसिटी है यहां पर मैं बता रहा हूं, तो शुरू हुआ तो ज्यादा डेंसिटी को ऊंचा ले गए, ऐसा ग्राफ बनाया, और जो कम है उसको नीचा बनाया, ऊपर बनाया, नीचे बनाया, ऊपर बनाया, ठीक है। तो यह भी देख रहे हो, यह क्या हो गया, एक रिप्रेजेंटेशन हो गया कि sound जो है वह इस तरीके से क्या हो रहा है, मूव कर रहा है। तो ये क्या हो गया, यह हो गया तुम्हारा यहां से यहां ज्यादा डेंसिटी वाला और यहां से यहां क्या हो गया, कम डेंसिटी वाला। इस तरीके से ये एक वेव के रूप में तुम्हें मिल जाएगा, ठीक है। क्या होगा, वेव के रूप में मिल जाएगा। देखो ज्यादा डेंसिटी कम, ज्यादा कम, ज्यादा कम, ज्यादा कम, इस तरीके से sound जा रहा है। इसको यदि हम लोग ग्राफ बनाएंगे तो यहां पर ऐसा हम लोग को मिल रहा है ना, यहां देखो ग्राफ, तो इस तरीके से तुम्हें ग्राफ मिल जाएगा और इसमें बहुत सारे पॉइंट्स तुमको बच्चों सीखने हैं, ठीक है। तो यहाँ जब ग्राफ आएगा तो इसमें बहुत सारे पॉइंट्स सीखने हैं, जैसे कि यहाँ से यहाँ के बीच की दूरी को बोलते हैं बच्चों वेव लेंथ। क्या बोलते हैं? वेव लेंथ। तो ये सब तुम्हें सीखना है। सबसे पहले देखो जो ऊंचा वाला क्षेत्र है और नीचा वाला क्षेत्र है, तो इसको बोलते हैं क्रेस्ट, इसको बोलते हैं ट्रॉफ, ठीक है। ये हो गया क्रेस्ट और ये क्या हो गया trough, crest trough, crest trough, ठीक है। अब यहां पर सीखना होता है कि वेवलेंथ किसे कहते हैं, तो दो क्रेस्ट या ट्रॉफ के बीच की दूरी को क्या बोलते हैं? वेवलेंथ बोलते हैं। अब देखोगे साउंड बहुत ज्यादा लाउड है तो ये ऐसे यहां पर ऐसे बनेगा, और साउंड कम है, देखो साउंड लाउड है तो ये इतना बड़े बड़ा बड़ा बनेगा, और साउंड क्या है उतना ज्यादा लाउड नहीं है तो ऐसे बनेगा। देखो बहुत ज्यादा लाउड साउंड है तो ऐसा बनेगा, कम लाउड साउंड है तो ऐसा बनेगा। समझ में आ रहा है? तो ज्यादा लाउड साउंड होगा, कम लाउड साउंड होगा, तो इस तरीके से यह जो चीज बनता है यह ऊंचा ऊंचा बन रहा है, इसे हम लोग बोलते हैं एम्पलीट्यूड बोलते हैं बच्चों। क्या बोलते हैं? एम्पलीट्यूड, ठीक है। तो यहां पर इसी के साथ और भी टर्म्स तुमको समझना है। जैसे सबसे पहले समझना है वेवलेंथ क्या हुआ, तो बहुत आसान है, दो लगातार क्रेस्ट या दो लगातार ट्रॉफ के बीच के दूरी को क्या बोलते हैं? वेवलेंथ बोलते हैं। फिर यहाँ फ्रीक्वेंसी सीखना होता है, फिर यहाँ सीखना होता है, क्या सीखना होता है? एम्पलीट्यूड सीखना होता है, फिर यहाँ पर क्या सीखना होता है? टाइम पीरियड सीखना होता है। ये सारा चीज तुमको सीखना होता है बच्चों। तो ये आगे हम लोग सीखने वाले हैं। तो मुझे लग रहा है कि इस तरीके का जो, जो डिजाइन बनता है उसे वह तुम अब समझ पा रहे होगे कि जो साउंड चल रहा है उसको हम लोग एक वेव की तरह इस तरीके से दिखा रहे हैं, और इसी में बहुत सारे चीजों को हम लोग अब आगे पढ़ेंगे। चलो उसके बाद हम लोग देखते हैं जो मैंने तुम्हें बता दिया, sound needs a medium to propagate. Sound को प्रोपागेट होने के लिए, प्रोपागेशन मतलब क्या हो गया, साउंड को चलने के लिए एक मीडियम की आवश्यकता होती है। तो यहां देख सकते हो साउंड अलग-अलग मीडियम में अलग-अलग तरीके से ट्रैवल करेगा। तो तीन बात तुमको याद कर लेना है। साउंड जो सबसे फास्ट चलेगा वह होगा सॉलिड में। देखो एक बच्चा यहाँ ठक ठक कर रहा है और दूसरा बच्चा यहाँ पर सुन रहा है, तो ये जो ठक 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 का आवाज कर रहा है और दूसरा सुन रहा है, तो ये किस मीडियम से साउंड ट्रैवल कर रहा है? सॉलिड मीडियम से साउंड ट्रैवल कर रहा है। दूसरा देख सकते हो यहाँ एक जो बच्चा है वह यहाँ सुनने का कोशिश कर रहा है, और जो दूसरा बच्चा है यहाँ देख सकते हो, यहाँ पर नीचे क्या किया जा रहा है, घंटी को बजाया जा रहा है पानी के अंदर, पानी के अंदर घंटी को बजाया जा रहा है इस तरीके से, ठीक है। और यहाँ पर देख लो, यहाँ पानी के अंदर घंटी को बजाया जा रहा है अच्छा, अब ये तुम्हारा एक्सपीरियंस होगा कि घंटी को यहाँ टन टन बजाओगे तो उसका आवाज कुछ अलग होता है, लेकिन इस घंटी को पानी के अंदर बजाया जाएगा तो क्या उसका आवाज वैसा ही होगा या अलग होगा? बिल्कुल अलग होगा। कम आएगा या ज्यादा आएगा? तो बोलेंगे कि यहाँ पर, यहाँ पर इसका साउंड क्या आएगा, एयर से क्या आएगा, ज्यादा आएगा। यदि यहाँ पर हम लोग कान लगाएंगे तब, हालांकि ये साउंड थोड़ा अलग होगा, लेकिन एयर से क्या होगा, ज्यादा होगा। तो साउंड सबसे ज्यादा, सबसे ज्यादा स्पीड से किस में चलेगा, या बोलेंगे कि जो साउंड है वो प्रोपागेट जो कर रहा है, प्रोपागेट कर रहा है, तो यहां देख सकते हो तीनों मीडियम में सबसे फास्ट किस में चलेगा, सॉलिड में चलेगा। किस में चलेगा, सॉलिड। फिर सॉलिड के बाद, सॉलिड के बाद किस में चलेगा, लिक्विड। ठीक है, यहां उल्टा हो गया, ये होगा इस तरीके से लिक्विड, और उसके बाद क्या होगा, गैस। तो इसको याद रख सकते हो, ये तुम्हारा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी हो जाएगा और सब्जेक्टिव क्वेश्चन भी होगा कि साउंड जो प्रोपागेट करता है सबसे फास्ट ट्रेवल किस में करता है, सॉलिड में, उसके बाद लिक्विड में और उसके बाद गैस में। और वैक्यूम में साउंड का प्रोपागेशन नहीं होता है, ये बात तुम याद रखो। तो यहां तुम देख सकते हो sound can not travel in vacuum, जैसे मैंने बताया साउंड वैक्यूम में ट्रैवल नहीं कर सकता है। तो इसको दिखाने के लिए यहां पर एक प्रयोग किया जा सकता है, एक एक्सपेरिमेंट किया जा सकता है। तो यहां देख लो, यहां वैक्यूम पंप के द्वारा यहां पर एक जार है, उसको हम लोग वैक्यूम कर देते हैं और उसके अंदर क्या करते हैं, एक इलेक्ट्रिक बेल को हम लोग बजाते हैं। तो जब यहाँ वैक्यूम यह नहीं रहता है तब तो इलेक्ट्रिक बेल हमें सुनाई पड़ता है, क्योंकि यहाँ देख सकते हो जो यहाँ साउंड प्रोड्यूस हो रहा है वह साउंड यहाँ हवा के द्वारा फिर कहाँ आया, इस जार के जार तक आया और जार से होते हुए हमारे कानों तक ये पहुंच जाता है। लेकिन जैसे ही इसको वैक्यूम किया जाता है यहाँ पर वाइब्रेशन के लिए कोई भी मीडियम नहीं होता है, और वाइब्रेशन के लिए यहाँ मीडियम नहीं होता है तो इलेक्ट्रिक बेल तो यहाँ बजता है, लेकिन यहाँ साउंड ट्रैवल नहीं कर पाता है और हमें फिर कुछ भी सुनाई नहीं देता है। तो एकदम क्लियर एक कॉन्सेप्ट रखो कि साउंड वैक्यूम में ट्रैवल नहीं करता है, एक बात ही खत्म। चलो हम लोग नेक्स्ट देखते हैं। अब हम लोग देख सकते हैं we hear sound which comes to us through air medium particles. तो हम लोग जो यूजुअली सुन रहे हैं साउंड वह एयर से आ रहा है, यह तो तुम्हें पता ही है। Aquatic animals communicate as sound travels through water. तो साउंड वाटर से भी ट्रैवल करता है, तो वहां एक्वेटिक एनिमल क्या करते हैं, उससे कम्युनिकेट करते हैं। अब चलो हम लोग अपने ईयर को देखेंगे, ईयर के स्ट्रक्चर को देखेंगे कि कैसे साउंड हमारे कानों से होते हुए अंदर की ओर जाता है और कैसे हमारा जो ब्रेन है उस सेंसेशन को पकड़ लेता है और हमें आवाज का सेंसेशन पता होता है, पता चलता है और हमें पता चलता है कि कोई क्या बोल रहा है, कहीं से क्या sound आ रहा है, वो हम लोग पकड़ लेते हैं। तो यहाँ देख सकते हो सबसे पहला चीज जो हम लोग को करना होता है वह होता है ईयर के स्ट्रक्चर को हम लोगों को समझना होता है। तो यहाँ देख सकते हो ईयर के स्ट्रक्चर को बनाया गया है। तो यहाँ पर ईयर में तीन भागों को हम लोग को पढ़ना है। सबसे पहला होता है एक्सटर्नल ईयर। सबसे पहला क्या होता है बच्चों? एक्सटर्नल ईयर। फिर होता है मिडिल ईयर और फिर क्या होता है? इंटरनल ईयर। और इसमें कुछ पार्ट्स को तुमको पढ़ लेना है class 8 में। तो जो class 8 में पढ़ोगे वही क्लास नाइन्थ में भी आ जाएगा बच्चों। तो class 8 में यदि तुमने अच्छे से समझ लिया तो क्लास नाइन्थ में sound चैप्टर काफी इजी हो जाएगा तुम्हारे लिए, ठीक है। तो चलो हम लोग देखते हैं ईयर के थ्री पार्ट्स को। तो सबसे पहला क्या है? एक्सटर्नल ईयर। तो एक्सटर्नल ईयर कहां से कहां है बच्चों? तो देख सकते हो यहां से यहां ये क्या हो गया? एक्सटर्नल ईयर का भाग हो गया। तो एक्सटर्नल ईयर में क्या क्या पार्ट्स आते हैं तो देख सकते हो सबसे पहला जो भाग है एक्सटर्नल ईयर का यह है पिन्ना। ये देख सकते हो बच्चों, ये क्या है? पिन्ना। और इसके बाद देख सकते हो यह है ऑडिटरी कैनाल। ये जो दिख रहा है पाइप के जैसा ये है ऑडिटरी कैनाल। और यहाँ देख सकते हो ये टिम्पैनिक मेम्ब्रेन है जिसे कहते हैं कान का पर्दा, ठीक है। तो यहाँ देखो तीन चीज हो गया। सबसे पहले एक्सटर्नल ईयर हो गया, फिर क्या हो गया? मिडिल ईयर हो गया, फिर क्या हो गया? इंटरनल ईयर हो गया। एक्सटर्नल ईयर में तीन ही भाग तुमको जानना है। ये देखो ये कान का पिन्ना हो गया, इस तरीके से होता है। फिर यहां देखोगे तो यहाँ कान में छेद होता है बच्चों, कुछ आगे दूर तक छेद होता है। यह जो छेद होता है इसको बोलते हैं हम लोग ऑडिटरी कैनाल बोलते हैं। ये देखो यह क्या है बच्चों, जल्दी बताओ। ऑडिटरी कैनाल साफ साफ दिख रहा होगा तुम्हें यहाँ। और तीसरा यहाँ पर है तुम्हारा टिम्पैनिक मेम्ब्रेन। क्या बोलते हैं? टिम्पैनिक मेम्ब्रेन, जिसे हम लोग कान का पर्दा कहते हैं, तुम लोग जानते होगे। यहाँ पर यह है टिम्पैनिक मेम्ब्रेन हो गया ये एक्सटर्नल ईयर। चलो इंटरनल ईयर में हम लोग को तीन हड्डियों के बारे में पढ़ना है। सबसे पहला होता है मैलियस, दूसरा क्या होता है इनकस, और तीसरा क्या होता है स्टेपस। ये देखो, ये देखो स्टेपस। तो ये तीन यहाँ पर क्या है? हड्डी है बच्चों मिडिल ईयर में। तो मिडिल ईयर में तीन हड्डियां हो गई, पहला हो गया मैलियस, दूसरा हो गया इनकस, और तीसरा क्या हो गया बोलो स्टेपस। अब यहां पर देखोगे स्टेपस के बाद होता है ओवल विंडो, ये तुमको याद रखना है। और एक नाम और याद रखना है वह है कॉक्लिया। बस इतना ही नाम याद रखना है, इतना नाम याद रखना है। अब कोक्लिया से देखोगे कि यहाँ पर यह जो नर्व है यह निकलेगा और ब्रेन तक चला जाएगा और ब्रेन में फिर आवाज का सेंसेशन होगा। तो यहाँ इलेक्ट्रिक इंपल्स के रूप में यह सेंसेशन कहाँ चला जाता है? ब्रेन में। और ब्रेन फिर डिटेक्ट करता है कि क्या सामने वाला बोल रहा है या क्या sound आ रहा है। समझ में आ गया?
एक्सटर्नल ईयर, इंटरनल ईयर और मिडिल ईयर। अब देखो sound कैसे हम सुन पाते हैं, तो बहुत सिंपल वे में यहाँ समझाया गया, बहुत डिटेल नहीं समझाया गया है। तो sound सबसे पहले यहाँ पर एक्सटर्नल ईयर में कलेक्ट होगा, ये देखो इस भाग में, और फिर ये क्या करेगा, अंदर की ओर ले जाएगा। अब ये जो sound अंदर की ओर गया है बच्चों, ये कहाँ गया, ऑडिटरी कैनाल में चला गया। ऑडिटरी कैनाल में जाकर यहाँ देख सकते हो ये टिम्पैनिक जो मेम्ब्रेन है उसको क्या करता है, धक्का दे रहा है, मतलब उसको वाइब्रेट कर रहा है। तो जैसे मैंने बताया वाइब्रेशन sound को प्रोड्यूस करता है, तो यहाँ ये वाइब्रेशन हो गया बच्चों, ये वाइब्रेट कर रहा है टिम्पैनिक मेम्ब्रेन को। हो गया क्लियर? तो टिम्पैनिक मेम्ब्रेन क्या हो रहा है, वाइब्रेट हो रहा है। अब देखो जो टिम्पैनिक मेम्ब्रेन है उससे सबसे पहला जो हड्डी लगा होता है उसका नाम होता है मैलियस। टिम्पैनिक मेम्ब्रेन से जो हड्डी लगा होता है बच्चों उसका नाम क्या है, मैलियस। देखो यहाँ पर, तो यहाँ देख सकते हो, इसी को ईयर ड्रम भी बोलते हैं। इसी को हम लोग टिम्पैनिक मेम्ब्रेन को क्या बोलेंगे, ईयर ड्रम भी बोलेंगे। अलग अलग इसके नाम है। तो यहाँ देख सकते हो इससे सबसे पहला हड्डी ये व्हाइट रंग का ये जुड़ा हुआ है, ठीक है, मैलियस। उससे फिर बीच में जुड़ा हुआ है इनकस, और उसके लास्ट में यहाँ देखो क्या है, स्टेपिस, यहाँ पर ये वाला हड्डी जुड़ा हुआ है। तो यहाँ पर जो वाइब्रेशन प्रोड्यूस हुआ बच्चों, कहाँ, ईयर ड्रम में। तो ईयर ड्रम में जो वाइब्रेशन पैदा हुआ वो कहाँ पहुंचा बताओ, कहाँ पहुंचा, मैलियस में। मैलियस से कहाँ पहुंचा, इनकस से में, और इनकस से कहाँ पहुंचा, स्टेपस में। और ये वाइब्रेशन को कई गुना बढ़ा देता है। अब स्टेपस में पहुंचने के बाद यह जो वाइब्रेशन है कहाँ चला गया, कॉक्लिया में। और कॉक्लिया के बाद इसको क्या किया जाता है, इसको फिर बोलो किस रूप में बदल दिया जाता है, यस, इसको इलेक्ट्रिक इंपल्स के रूप में बदल दिया जाता है। और इलेक्ट्रिक इंपल्स के रूप में ये चला जाता है ब्रेन में, और फिर ब्रेन डिटेक्ट करता है कि क्या आवाज आ रहा है। है ना बहुत आसान, तो एकदम सिंपल सा है। तुमने इसे यदि समझ लिया होगा तो तुम आसानी से इसको लिख सकते हो। तो कुछ पॉइंट्स यहां तुम याद रख लो, इतना तो मैंने समझा दिया, लेकिन अब कुछ क्वेश्चन वाइज इसको समझ लो। तो क्वेश्चन वाइज सबसे पहला समझ लो, यहां पर बोलेगा जो कि यहां तीन हड्डियां हैं, मैलियस, इनकस और स्टेपस। यहां देखो मैलियस को हैमर बोल रहा है, तो मैलियस, इनकस और स्टेपस है, इसका देखो एनविल अलग नाम हो गया, तो मैलियस, इनकस और स्टेपस हो गया। इसका कार्य क्या है, तो आंसर में क्या करोगे, यह वाइब्रेशन को क्या करता है, एम्पलीफाई करता है। सीधे आंसर क्या करोगे, जो तीन हड्डियां हैं, जो वाइब्रेशन जा रहा है उसको एम्पलीफाई करता है, मतलब कई गुना बढ़ा देता है। हो गया आंसर। चलो नेक्स्ट, नेक्स्ट जो है कि यहाँ पर जो sound है वो किस रूप में चेंज होता है, तो मैंने बोला इलेक्ट्रिकल इंपल्स के रूप में चेंज होता है, तो यहाँ तुम्हारा लिखा हुआ है इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स के रूप में चेंज हो रहा है। तो बहुत सिंपल हो गया, इलेक्ट्रिकल इंपल्स या इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स, ये तुम्हारा आंसर हो गया।
इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स के रूप में वह किसके द्वारा ब्रेन तक जाएगा? तो आंसर कर दोगे तुम, यहाँ पर देख सकते हो ऑडिटरी नर्व के द्वारा। किसके द्वारा? ऑडिटरी नर्व के द्वारा। तो यहाँ ऑडिटरी ऑडियो से रिलेटेड है बच्चों। ऑडियो मतलब क्या हो गया? आवाज। ऑडियो से ही ये सारा वर्ड तुमको देखने को मिलेगा। तो ऑडिटरी कैनाल हो गया, ऑडिटरी नर्व हो गया, ये सब ऑडियो से रिलेटेड वर्ड है जो तुम्हें समझ में यहाँ पर आ रहा होगा। अब यहाँ देखो amplitude, time period and frequency of a sound. तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है बच्चों। यहाँ देख सकते हो बहुत सारे चीजों को एक साथ मैं धीरे-धीरे करके पढ़ा रहा हूं। तो यहाँ आप देखना मैंने क्या बताया, जब साउंड वेव इस तरीके से चल रहा है तो उसको वेव के रूप में हम लोग यहाँ पर दिखा रहे हैं, प्रदर्शित कर रहे हैं एक ग्राफ के द्वारा। तो यहाँ पर देखोगे, यहाँ पर ये होता है क्रेस्ट और नीचे क्या होता है बच्चों, ट्रॉफ होता है। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर एक चीज बताने वाला हूं और जिसको बोलते हैं वेवलेंथ किसे कहते हैं। तो बच्चों जो नियरेस्ट दो क्रेस्ट है, यहां से यहां का बीच का दूरी है या यहां से यहां का बीच की दूरी है, नियरेस्ट ट्रॉफ के बीच की दूरी है, उसे हम लोग क्या बोलते हैं, वेवलेंथ कहते हैं। वेवलेंथ को बच्चों लैम्बडा से हम लोग दिखाते हैं और वेवलेंथ को हम लोग मेजर करते हैं बच्चों मीटर में। ये याद रखो, वेवलेंथ के बारे में इतना बात याद रखना है। तो कभी भी पूछा जाएगा कि वेवलेंथ क्या है, आंसर क्या करोगे, दो लगातार क्रेस्ट या दो लगातार ट्रॉफ के बीच के दूरी को हम लोग क्या बोलते हैं, वेवलेंथ कहते हैं। और ये जो वेवलेंथ है उसको लैम्बडा से दिखाते हैं। इस तरीके से उल्टा वाई लिख दोगे तो ये क्या हो जाएगा, लैम्बडा हो जाएगा। और इसको मेजर किसमें करते हैं, मीटर में। कंप्लीट। चलो दूसरा अब हम लोग देखते हैं, दूसरा है एम्पलीट्यूड। तो पहले मैं दिखा दे रहा हूं, उसके बाद पढ़ा के समझा दूंगा। तो यहां देख सकते हो, यहां जो क्रेस्ट बन रहा है या ट्रॉफ बन रहा है, तो ये मीन पॉइंट से इसका जो दूरी होता है उसे ही हम लोग क्या बोलते हैं बच्चों, उसे ही हम लोग बोलते हैं, देखो ये जो मीन पॉइंट से दूरी हो रहा है ये वाला, इसे ही हम लोग क्या बोलते हैं, यहां से यहां की दूरी को बोलते हैं एम्पलीट्यूड। क्या बोलते हैं, एम्पलीट्यूड। तो यहीं से मैं पढ़ा रहा हूं। देखो सबसे पहला क्या हो गया, amplitude. Sound is produced by to and fro motion of an object is known as vibration. ये तो मैंने बता दिया। This motion is also called oscillatory motion. तो थोड़ा सा साउंड के बारे में बताया गया है, ये जो लिखा हुआ है उससे क्वेश्चन आ सकता है, तो मैं बता दे रहा हूं। साउंड में particles to and fro motion करते हैं, आगे पीछे आगे पीछे एक पॉइंट के, ठीक है। और उस तरीके के वाइब्रेशन को हम लोग क्या बोलेंगे, ऑसिलेटरी मोशन कहेंगे। ये सारे पॉइंट्स तुम अब दिमाग में रखते जाओ। Sound, sound propagates from one place to another in the form of waves. तो साउंड एक जगह से दूसरे जगह जा रहा है वेव के रूप में। कौन सा वेव है, लॉन्गिट्यूडनल वेव है, ये मैंने तुम्हें बता दिया। Because of the disturbance of particles in the medium.
यानी यहाँ पार्टिकल्स डिस्टर्ब हो रहे हैं, वाइब्रेट कर रहे हैं, या आगे को वाइब्रेट कर रहा है, या आगे को वाइब्रेट कर रहा है, या आगे को वाइब्रेट कर रहा है। इस तरीके से sound का प्रोपागेशन हो रहा है, sound एक जगह से दूसरे जगह प्रोपागेट कर रहा है। अब यहाँ देख सकते हो, wave is a phenomenon of disturbance in which energy is transfer from one point to another without any direct contact between the points, so sound is considered as a wave. तो जिस तरीके से वेव जाता है बच्चों, वेव में क्या ट्रांसफर होता है? एनर्जी ट्रांसफर होता है। जो वेव होता है बच्चों उसमें एनर्जी का ट्रांसफर होता है, पार्टिकल जहां है वहीं रहते हैं। जैसे यहां पर वेव यदि आ रहा है, जैसे पानी में तुम क्या करोगे, एक पत्थर को डालोगे तो इस तरीके से तुम्हें वेव देखने को मिलेगा। तो इसे पार्टिकल एक जगह से दूसरे जगह नहीं जाते हैं, बल्कि पार्टिकल वहीं हिलते रहते हैं और एनर्जी दूसरे पार्टिकल को देते रहते हैं। ठीक इसी तरीके से sound भी क्या करता है, sound जब ट्रैवल करता है तो मीडियम के पार्टिकल्स जहां है वहीं हैं, आगे की ओर नहीं बढ़ते हैं, बल्कि एनर्जी को ट्रांसफर करते हैं। इसलिए sound को भी हम लोग क्या मानते हैं, वेव मानते हैं। बार बार मैं तुम्हें ये बता रहा हूं। अब चलो एम्पलीट्यूड के बारे में जैसे मैंने बताया, in sound wave the maximum displacement associated with the particles constitutes a wave is called its amplitude. तो जो मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट होता है फ्रॉम इट्स मीन पॉइंट, ये याद रखो, the maximum displacement from the mean point. जो मीन पॉइंट है, मिड पॉइंट है, इसका जो मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट है यहाँ हो सकता है, यहाँ हो सकता है, इस तरीके से, इसे ही हम लोग क्या बोलते हैं, एम्पलीट्यूड। जरा बताओ इसका एम्पलीट्यूड ज्यादा है या इसका एम्पलीट्यूड ज्यादा है? तो बच्चों ऊपर वाले का एम्पलीट्यूड क्या है, ज्यादा है, क्योंकि यहाँ डिस्प्लेसमेंट क्या हो गया, ज्यादा, और इसको ए से हम लोग दिखाते हैं, कैपिटल ए से एम्पलीट्यूड को क्या करते हैं हम लोग, डिनोट करते हैं, ठीक है। अब चलो दूसरा हम लोग का आ गया वेवलेंथ, तो मैंने बता दिया। अब आ गया फ्रीक्वेंसी। फ्रीक्वेंसी बहुत आसान चीज है, यहां ध्यान से देखना, फ्रीक्वेंसी तुम्हारे लिए बहुत आसान है। तो सबसे पहले आप समझो एक कंप्लीट वेव साइकिल कितना होता है। तो देखो यहां से शुरू हुआ यहां, तो ये आधा वेव साइकिल हो गया, हाफ वेव साइकिल हो गया, और यहां से शुरू हुआ यहां, तो इसको हम लोग बोलते हैं कंप्लीट वेव साइकिल। दिख रहा है ये यहां से यहां और यहां से यहां, इसको हम लोग बोलेंगे एक कंप्लीट वेव साइकिल हुआ है। जैसे देखोगे यहां पर इस तरीके से खींच दिया गया, तो यहां पर यहां से यहां ऐसे करेंगे तो यहां से एक दो तीन, तीन वेव साइकिल यहां पर है। कितना वेव साइकिल है बच्चों, थ्री वेव साइकिल है। यहां भी देखोगे इस तरीके से कर देते हैं हम लोग, तो एक दो तीन चार वेव साइकिल, चार वेव साइकिल, और ये मान लो कि पांच वेव साइकिल, लेकिन ये चार ही मान के चलो। तो यहाँ वेव साइकिल क्या हो गया, चार, यहाँ क्या हो गया, तीन। अब यहाँ पर देखेंगे कितने वेव साइकिल हैं, तो देख सकते हो यहां से यदि शुरू करें एक दो तीन चार पांच छह, इस तरीके से छह मान लो है, ठीक है, मान लो छह है।
तो ध्यान से सीखो कितना वेव साइकिल होगा, यह तो तुमने काउंट कर लिया इस तरीके से, एक दो तीन चार। तो यहाँ जो वेव साइकिल है बच्चों, यहाँ तीन वेव साइकिल है, यहाँ चार वेव साइकिल और यहाँ कितना है, छह वेव साइकिल है। और मान लो यहाँ से यहाँ जो टाइम है बच्चों वह एक सेकेंड है। कितना सेकेंड है, एक सेकेंड है। तो इसे ही हम लोग बोलेंगे फ्रीक्वेंसी। बोलोगे क्या इसे बोलेंगे फ्रीक्वेंसी, समझ तो नहीं आया, अभी समझा दे रहा हूं। तो एक सेकेंड में टाइम लेना है तुमको, एक सेकेंड टाइम लेना है, एक सेकेंड। तो एक सेकेंड में जितना वेव साइकिल प्रोड्यूस होता है उसी को उसका फ्रीक्वेंसी कहते हैं। एक सेकेंड में जितना वेव साइकिल प्रोड्यूस होगा बच्चों उसी का उसका क्या कहेंगे बोलो, उसी को उसका क्या कहेंगे, फ्रीक्वेंसी कहेंगे। तो और फ्रीक्वेंसी को हम लोग हर्ट्ज में मेजर करते हैं, एच जेड। फ्रीक्वेंसी को किसमें मेजर करते हैं, हर्ट्ज में। तो अब जरा सुनो ध्यान से, इससे क्वेश्चन तुम्हारा बन सकता है। तो यदि फ्रीक्वेंसी है तुम्हारा थ्री हर्ट्ज, इसका मतलब क्या हो गया कि तीन वेव साइकिल प्रोड्यूस हो रहा है, तीन वेव साइकिल प्रोड्यूस हो रहा है एक सेकेंड में। फ्रीक्वेंसी है तुम्हारा पांच हर्ट्ज बच्चों, चार हर्ट्ज, तो बोलोगे कि एक सेकेंड में चार वेव साइकिल प्रोड्यूस हो रहा है। और फ्रीक्वेंसी है तुम्हारा छह हर्ट्ज बच्चों, तो तुम बोलोगे एक सेकेंड में छह वेव साइकिल प्रोड्यूस हो रहा है। ठीक है, समझ में आ रहा है? नहीं समझ में आ रहा है तो और देख लो। एक सेकेंड में जितना वेव साइकिल प्रोड्यूस होगा उसे ही हम लोग बोलेंगे उसका फ्रीक्वेंसी, और उसको दिखाएंगे हर्ट्ज में। जैसे एक सेकेंड में दस वेव साइकिल, तो कितना फ्रीक्वेंसी है, दस हर्ट्ज। ओके, चलो एक सेकेंड में बीस वेव साइकिल है तो कितना फ्रीक्वेंसी है, बीस हर्ट्ज। एक सेकेंड में सौ वेव साइकिल है तो कितना फ्रीक्वेंसी है, सौ हर्ट्ज। अब एक सेकेंड में बीस हजार वेव साइकिल है तो बताओ कितना हो गया फ्रीक्वेंसी, बीस हजार हर्ट्ज हो गया। तो अब समझ में आ रहा है तुम्हें फ्रीक्वेंसी, फ्रीक्वेंसी हो गया कि एक सेकेंड में कितना वेव साइकिल प्रोड्यूस हुआ है। तो तुम जरा यहां देख के बताओ एकदम सिंपल सा कि किसमें फ्रीक्वेंसी तुम्हें ज्यादा लग रहा है यदि ये एक सेकेंड है। तो यहां ऑब्वियस है कि इसका फ्रीक्वेंसी क्या है, ज्यादा है, क्योंकि एक सेकेंड में यहां बहुत ज्यादा वेव साइकिल प्रोड्यूस हो रहा है। तो फ्रीक्वेंसी को हम लोग किसमें मेजर करते हैं बच्चों, हर्ट्ज में मेजर करते हैं, जैसे मैंने तुम्हें बता दिया। ठीक है, अब चलो हम लोग आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ देख सकते हो frequency of 20 hertz is 20 oscillation या 20 वेव साइकिल प्रोड्यूस हो रहा है एक सेकेंड में। तो यहाँ ऑसिलेशन भी तुम याद रख सकते हो वर्ड की ऑसिलेट कर रहा है, कितने बार ऑसिलेट कर रहा है एक सेकेंड में, उसको हम लोग क्या कहेंगे, उसका फ्रीक्वेंसी कहेंगे। मेजर किस में करेंगे, हर्ट्ज में। यदि कभी पूछे एक हर्ट्ज का क्या मतलब हो गया, तो एक ऑसिलेशन हुआ एक सेकेंड में या एक वेव साइकिल प्रोड्यूस हुआ एक सेकेंड में।
From above figure wave have some same amplitude, तो यहाँ पर ये ठीक है। चलो टाइम पीरियड अब देखते हैं। तो टाइम पीरियड क्या हो गया बच्चों, ये भी बहुत आसान है। एक वेव साइकिल में जितना टाइम लगता है उसे हम लोग टाइम पीरियड कहते हैं। बहुत सिंपल सा है। टाइम पीरियड क्या हो गया कि एक सेकेंड में एक सेक, नहीं, एक वेव साइकिल में, एक वेव साइकिल यहां से यहां में जितना समय लगा है उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, टाइम पीरियड। इसको टी से दिखाते हैं। किसे दिखाते हैं, टी से। और इसका जो यूनिट है, एसआई यूनिट, वह क्या है, सेकंड। क्या है बच्चों, सेकंड, ये याद रखो। तो इस तरीके से ये हो गया तुम्हारा टाइम पीरियड, ठीक है। अब चलो, अब कुछ sound के प्रॉपर्टीज को हम लोग को पढ़ना है। तो sound जैसे लाउड हो सकता है या sound लाउड नहीं हो सकता है, तो यही सब हम लोग देखेंगे। Loudness and pitch of sound, ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, यह तुम्हारे एग्जाम में एकदम डायरेक्ट पूछा जा सकता है। तो देख सकते हो पहला loudness of sound. Loudness of sound is the measure of sound energy reaching the ear per second. तो मेजर क्या है, ये कितना लाउड sound है, तुम खुद ही जानते हो कि sound लाउड भी हो सकता है और कम लाउड भी हो सकता है। तो यदि sound लाउड है मतलब यह कितना तुम्हारे कानों पर यहां पर एनर्जी को पहुंचा रहा है। लाउडनेस और softness of sound depends on its amplitude. यही क्वेश्चन है जो तुम्हारे एग्जाम में पूछा जाएगा, जो पहले भी मैंने बताया। जो लाउडनेस है sound का वो किस पे आधारित है, इसके एम्पलीट्यूड पर। तो यदि sound लाउड होगा तो इसका एम्पलीट्यूड क्या होगा, बहुत ज्यादा होगा। और sound यदि क्या होगा, कम लाउड होगा, सॉफ्ट होगा, तो उसका एम्पलीट्यूड क्या होगा, कम होगा। एम्पलीट्यूड तो अब समझ में आ गया। ये जो दूरी है इसे हम लोग क्या बोल रहे हैं, एम्पलीट्यूड कह रहे हैं। तो लाउड sound का एम्पलीट्यूड ज्यादा होता है और जो sound लाउड नहीं है, सॉफ्ट sound है, उसका एम्पलीट्यूड क्या होता है, कम। तो ये एकदम डायरेक्ट क्वेश्चन है, एकदम याद रखो, एग्जाम में जरूर ये पूछेगा तुम्हारा। लाउडनेस ऑफ sound किस चीज पर निर्भर करता है। अब यहां देखोगे नेक्स्ट तुम, नेक्स्ट जो है loudness of sound is measured in decibel. Loudness को हम लोग किससे मेजर करते हैं, डेसिबल में मेजर करते हैं। जैसे नॉर्मल ब्रीदिंग है तो यहां पर 10 डेसिबल है, 10 डेसिबल। सॉफ्ट विस्परिंग है तो 30 डेसिबल, नॉर्मल कन्वर्सेशन है तो 60 डेसिबल, बिजी ट्रैफिक है तो 70 डेसिबल, और फिर एवरेज फैक्ट्री है यहाँ पर देख सकते हो तो है 80 decibel. Above 80 decibel the noise becomes physically painful. तो यदि 80 डेसिबल से ज़्यादा sound है तो तुमको बच्चों ये डेटा याद करना, अलग-अलग बुक्स में थोड़ा वेरिएशन तुमको मिलने वाला है। कहीं कहीं विस्परिंग 20 डेसिबल भी लिख देता है, लेकिन विस्परिंग मतलब क्या हो गया, फुसफुसा के बात करना। नॉर्मल जिससे हम लोग बात कर रहे, कन्वर्सेशन कर रहे, वो हो गया 60 डेसिबल। तो जो NCERT में डाटा है उसको तुम याद कर लो और बाद में तुम क्या करना, बाद में क्या करना, जब जहां जैसा मिलेगा वैसा याद कर लेना, यहां तो यही याद करके चलना है। चलो पिच और श्रिलनेस ऑफ sound, तो पिच या फिर श्रिलनेस sound किस चीज पर निर्भर करता है, क्या तुम्हें पता है? फ्रीक्वेंसी पर निर्भर करता है। तो यहां देख सकते हो pitch is the sensation of the frequency of an emitting sound. तो यहां डायरेक्ट क्वेश्चन होगा, डायरेक्ट आंसर होगा। लाउडनेस किस पर लाउडनेस किस पर निर्भर करता है? एम्पलीट्यूड पे। और पिच किस पे निर्भर करता है? उसके फ्रीक्वेंसी पे। एकदम याद कर लो। तो यहां देख सकते हो the pitch of sound, जिसे श्रिलनेस कहेंगे, वह क्या होता है? Depends on frequency. क्या किस पे निर्भर करता है? फ्रीक्वेंसी, sound के फ्रीक्वेंसी पे निर्भर करता है। तो sound का फ्रीक्वेंसी यदि ज्यादा होगा तो यहाँ श्रिलनेस ज्यादा होगा, sound का फ्रीक्वेंसी कम होगा तो श्रिलनेस या फिर पिच क्या होगा? कम होगा। तो यहाँ देख सकते हो sound which greater frequency is is shriller and has higher pitch. जो ज्यादा पिच, ज्यादा फ्रीक्वेंसी होगा ज्यादा पिच होगा, कम फ्रीक्वेंसी होगा कम पिच होगा। एकदम याद कर लो, ये तो एग्जाम में तुम्हारा जरूर पूछा जाएगा। तो ये सब कुछ क्वेश्चन है बच्चों जो कि तुम्हें याद कर लेने चाहिए। तो यहाँ देख सकते हो यहाँ पर पिच क्या है, कम है, और यहाँ पर पिच क्या है, ज्यादा है। तो देख सकते हो children and women produce high frequency sound, so their sound is shriller और हायर पिच। ये सारा क्वेश्चन इतना इंपॉर्टेंट है तुम्हें मैं क्या बताऊं। पूछा जाएगा जो बच्चे होते हैं और जो लेडीज होती हैं उनका पिच क्या होता है, ज्यादा होता है या कम होता है? तो आंसर है उनका पिच ज्यादा होता है और उनका आवाज ज्यादा श्रिल होता है। इस तरीके से जो एडल्ट होते हैं, एडल्ट मेल होते हैं, उनका फ्रीक्वेंसी क्या होता है, कम होता है, लोअर फ्रीक्वेंसी होता है उनमें। मतलब कि लोअर फ्रीक्वेंसी का sound होगा तो पिच क्या होगा उसका, कम होगा। ये बात तुम याद रखना। A drum produces lower frequency sound which is less shrill, तो ड्रम लेस श्रिल होगा, जबकि देख सकते हो यहाँ पर विसिल क्या करेगा, हायर फ्रीक्वेंसी sound करेगा। तो देखो यहाँ तुम देख के क्या बता सकते हो किसका फ्रीक्वेंसी कम है और ज्यादा है, इसका फ्रीक्वेंसी कम है और इसका फ्रीक्वेंसी क्या है, ज्यादा। जो दूर दूर रहेगा फ्रीक्वेंसी क्या रहेगा, कम, और जो पास पास रहेगा फ्रीक्वेंसी क्या होगा, ज्यादा। ठीक है, इस तरीके से। तो ड्रम में क्या हो गया, कम फ्रीक्वेंसी हो गया, कम पिच हो गया, और यहाँ विसिल में क्या हो गया, ज्यादा फ्रीक्वेंसी हो गया, ज्यादा पिच हो गया। ठीक है, अब हम लोग अपने नेक्स्ट टॉपिक की ओर बढ़ते हैं बच्चों। तो अपने नेक्स्ट टॉपिक की ओर बढ़ते हैं और अब हम लोग देखते हैं ऑडिबल एंड इनऑडिबल sound. कैसे sound हम लोग सुन सकते हैं और कैसे sound हम लोग सुन नहीं सकते हैं। तो यह बहुत आसान है बच्चों। जो sound का फ्रीक्वेंसी 20 हर्ट्ज से 20,000 हर्ट्ज का होगा उसको हम लोग बोलते हैं ऑडिबल रेंज का sound, और उसका उस वह sound हमारे कान डिटेक्ट कर सकते हैं। मतलब जो मनुष्य हैं बच्चों उनका ऑडिबल रेंज क्या है, सुनने का रेंज क्या है, तो 20 हर्ट्ज से 20,000 हर्ट्ज का यदि कोई sound है उसका फ्रीक्वेंसी 20,000 हर्ट्ज है या उससे ज़्यादा 20,000 हर्ट्ज तक है तो हम लोग उसको सुन सकते हैं, वह ऑडिबल sound है।
लेकिन जो sound 20 हर्ट्ज से कम होगा या 20,000 हर्ट्ज से उसका फ्रीक्वेंसी ज़्यादा होगा वह हमारे कानों तक सुनाई नहीं पड़ेगा, यानी हम लोग उसको नहीं सुन सकते हैं। तो यही हमारे कान का रेंज है बच्चों। Sound of frequency below 20 hertz and above 20,000 hertz is called sound of inaudible range, मतलब वो इनऑडिबल है, हम लोग उसको सुन नहीं सकते हैं। देख सकते हो many animals such as dogs, cats, वो क्या कर सकते, वो, वो क्या कर सकते हैं, इन फ्रीक्वेंसीज के sound को सुन सकते हैं। जबकि बहुत सारे <coughs> ऐसे जानवर हैं जो कम फ्रीक्वेंसी के sound पर आपस में क्या करते हैं, आपस में कन्वर्सेशन करते हैं। यहाँ देखोगे नॉइज एंड म्यूजिक, तो नॉइज तुम्हें अच्छा लगता है क्या? बिल्कुल नहीं अच्छा लगता है। और म्यूजिक तुम कितना पसंद करते हो? बहुत ज़्यादा पसंद करते हो। तो नॉइज और म्यूजिक में क्या अंतर है, यहाँ देख सकते हो, it is the sound that is unpleasant to hear. वैसा sound जो कि अनप्लेजेंट लगता है उसे हम लोग क्या बोलते हैं, नॉइज बोलते हैं, शोर बोलते हैं। जबकि वैसा sound जो कि हमारे sound ईयर को, कान को प्लेजेंट लगता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, बहुत अच्छा मधुर sound कहते हैं, वह म्यूजिक है बच्चों। अब देखते हैं नॉइज पोल्यूशन। तो नॉइज पोल्यूशन आज जानते हो तुम कितनी बड़ी समस्या है लोगों के लिए। कैसे समस्या है? क्योंकि नॉइज पोल्यूशन से बहुत सारे प्रॉब्लम हो सकते हैं। इवन कि बहुत ज़्यादा यदि नॉइज पोल्यूशन हो बच्चों तो किसी का डेथ भी हो सकता है। यहाँ देख सकते हो presence of excessive loud unwanted और unbearable sound to our ear sound is in the environment is called noise pollution. तो वैसा sound जो कि हमारे कानों को बहुत ज़्यादा लाउड लगता है, कर्कश लगता है, हमारा जो कान, कान है उसको टॉलरेट नहीं कर पाता है, वैसे sound को हम लोग क्या बोलते हैं, वैसे sound क्या करता है, पॉल्यूशन पैदा करता है, और उसे हम लोग क्या बोलेंगे, नॉइज पोल्यूशन। एग्जाम्पल्स तो तुम जानते ही हो, जो व्हीकल्स हैं उसके द्वारा प्रोड्यूस होता है sound, वह क्या प्रोड्यूस कर रहा है, नॉइज पोल्यूशन प्रोड्यूस कर रहा है। एक्सप्लोजन हो गया, जैसे कि क्रैकर्स का फूटना, फिर मशीन्स का लाउड स्पीकर्स हो गया, टेलीविज़न हो गया विथ हाई वॉल्यूम, तो बहुत सारा, जैसे देखते हो कई फंक्शन होते हैं तो आप बहुत लाउड आवाज़ में लाउड स्पीकर को बजाया जाता है, तो वो क्या करता है, वह sound पोल्यूशन को कॉज करता है। Problems due to noise pollution, यह भी क्वेश्चन आ सकता है कि what are the problems that are caused by noise pollution, तो इसका भी आंसर लिख सकते हो। Due to noise pollution many types of health related problems occurs. Noise pollution से हेल्थ रिलेटेड प्रॉब्लम्स हो सकते हैं, जैसे कि देख सकते हो इंसोमिनिया हो सकता है, लैक ऑफ स्लीप जिसे बोलते हैं, सोने की कमी हो सकती है। दूसरा क्या होता है, हाइपरटेंशन जिसे हाई ब्लड प्रेशर कहते हैं, लेस ऑफ लॉस ऑफ हियरिंग, कान का जो हियरिंग है वह क्या हो सकता है, कम हो सकता है या बहरे हो सकते हो, एंजाइटी हो सकता है। तो ये सारा चीज़ हो सकता है बहुत प्रॉब्लमेटिक। और तुम जानते हो 80 डेसिबल से ज़्यादा sound क्या है, बहुत ज़्यादा हार्मफुल होता है। A person who is expose to loud sound continuously may get permanent और टेम्पररी impaired of hearing और लॉस ऑफ हियरिंग। यही कारण है बच्चों कि हम लोग जो ईयरफोन लगाते हैं उसका sound हमें नॉर्मल रखना चाहिए। ऐसा नहीं कि बच्चे लोग ये ज़्यादा करते हैं कि ईयरफोन लगा लिया, हेडफोन लगा लिया और बहुत ज़्यादा लाउड sound में म्यूजिक सुनते हैं, तो उससे हमारे कानों को बहुत नुकसान पहुंचता है बच्चों। अब देख सकते हो measures to limit noise pollution, noise pollution को कम कर, करना। Noise can be limited to control by controlling the noise source. तो नॉइज पोल्यूशन कम करने का सिंपल सा कैसा सॉल्यूशन है कि नॉइज जहां से प्रोड्यूस हो रहा है उसको कम करो तो नॉइज पोल्यूशन खुद ही समाप्त हो जाएगा। Noise pollution can be control by taking following steps. तो बहुत सारे स्टेप्स नॉइज पोल्यूशन को रोकने के लिए लिए जा सकते हैं। जैसे देख सकते हो टीवी, रेडियो और loud speaker should be played at lower volume. तो ये तो बड़ा सा सिंपल सिंपल चीज है। यदि नॉइज पोल्यूशन ज्यादा sound से हो रहा है तो भाई sound को कम कर दो, और क्या करना है, कुछ खास तो करना नहीं है इसमें। By installing high quality silencing devices in vehicles, aircraft, engines, industrial machines and home appliances. ये वाला बहुत अच्छा बोल रहा है। देखो जनरेटर तुमने देखा होगा, जनरेटर दो प्रकार के होते हैं बच्चों। एक ऐसा जनरेटर होता है जिससे sound, जिसमें sound प्रूफिंग करके उसको चलाया जाता है, तो वहां पर नॉइज पोल्यूशन बहुत कम होता है। और एक ऐसा जनरेटर होता है जो कि बहुत ज़्यादा लाउड sound प्रोड्यूस करता है। तो ये बहुत अच्छा आइडिया है कि जब आप कहीं sound, लाउड sound प्रोड्यूस कर रहे हैं उस टाइप के मशीन से, तो वहाँ पर उसको क्या करें, sound प्रूफ बनाने का कोशिश करें। यदि वो sound प्रूफ हो जाएगा तो ऑटोमेटिक वहाँ से sound कम प्रोड्यूस होगा और sound पोल्यूशन कम होगा। तो ये बहुत अच्छा चीज़ है, बहुत इफेक्टिव चीज़ है। Noise producing industries should be set up away from residential area. तो ये भी बहुत अच्छा बात है कि जो इंडस्ट्रीज हैं जहां पर बहुत हैवी sound प्रोड्यूस होता है, प्रोडक्शन होता है sound का, उसको क्या किया जाए, ऐसे एरिया में लगाया जाए जहां पर पॉपुलेशन कम हो, जहां पर रेसिडेंशियल एरिया ना हो, तो उससे भी नॉइज पोल्यूशन बहुत कम होगा, वहां के लोगों को परेशानी बहुत कम होगी। Awareness campaign and noise operation should be done to make people aware about the harmful effect of noise pollution. तो नॉइज पोल्यूशन के लिए लोगों को अवेयर किया जाए जिससे कि उन्हें पता चले कि नॉइज पोल्यूशन आखिर है क्या और उससे क्या-क्या प्रॉब्लम्स हो सकते हैं। तो बच्चों यदि तुम हमारे चैनल से रेगुलर पढ़ते हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके ही पढ़ना।
और चैनल, अ, चैनल में बहुत सारे वीडियोस मैंने बनाए, class 8 के लगभग जो चैप्टर्स हैं उसके फुल वीडियोस मैंने बना दिए हैं। तो तुम प्लेलिस्ट को खोलना, class 8 science प्लेलिस्ट को खोलना, वहाँ सारे वीडियोस तुम्हें मिल जाएंगे और उन वीडियोस को तुम बहुत अच्छे से पढ़ो, सारे क्वेश्चन एग्जाम में तुम बना सकते हो। तो मैं मिल रहा हूँ तुमसे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.